नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं बंगाबधु सैटेलाइट की एलएनबी। जी हां, बंगाबधु के सभी टीवी चैनल इस एलएनबी की मदद से आप देख सकते हो बिल्कुल दोस्तों फ्री में। दोस्तों बंगाबधु की जो ये सी बैंड की एलएनबी है, नॉर्मल एलएनबी से बंगाबधु सैटेलाइट नहीं कैच होता। बहुत सारी ऐसी सैटेलाइटें हैं जो कि दोस्तों नॉर्मल एलएनबी से नहीं कैच होती हैं, यानी कि उसके सिग्नल नहीं मिलते हैं, तो उसके लिए ख़ास एलएनबी की ज़रूरत होती है। पैंसठ डी बी बारह के की ये एलएनबी है दोस्तों। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं नॉइस फिगर बारह के, गेन इसकी है sixty five D B, input frequency है 3.7 और 4.8 गीगा हर्ट्ज तक की है। आउटपुट फ्रीक्वेंसी 950 2050 मेगा हर्ट्ज है। और लो आपको यहाँ पे संतावन पचास आपको यहाँ पे जो एलएनबी फ्रीक्वेंसी है वो देखने को मिलती है। बताते चले दोस्तों कि आप हमारी जो इस पैकिंग को देख रहे हैं, इस पैकिंग पे मत जाइएगा, क्योंकि दोस्तों ये पैकिंग ये कोरियर से आने में इसकी ऐसी की तैसी हो चुकी है। बाकी दोस्तों हम इसकी पूरी अनबॉक्सिंग, पूरी डिटेल, पूरी डिश में लगा के सारी जानकारियां आज इस वीडियो में दोस्तों हम आपको देंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आप भी पा सकते हैं ये वाला सेटअप बॉक्स बिल्कुल मुफ्त में। दोस्तों इस सेटअप बॉक्स को फ्री में पाने के लिए आपको क्या करना होगा, तो दोस्तों इस वीडियो को आपको कंटिन्यू पूरा देखना होगा। प्लस दोस्तों इस वीडियो को यहाँ से करना होगा लाइक, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ से सब्सक्राइब वाले बटन से सब्सक्राइब करके और ये घंटे वाला निशान है और इस ऑल वाले निशान पे आपको क्लिक कर देना है। प्लस दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों में और फेसबुक WhatsApp पे कम से कम 50 लोगों में शेयर करना है। उसके बाद से दोस्तों आता है नंबर, आप हमें कैसे पता चलेगा कि आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किए हैं, तो दोस्तों आपको यहाँ पे इस वीडियो के नीचे कमेंट करना है नाइस वेरी नाइस। तो दोस्तों सॉलिड की L N B F C band L N B F with high gain 65 dB तक ये आपको यहाँ पे wide range C band L N B F आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। एच डी फुल एच डी ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। एक्स्ट्रा फिटर फॉर टी आई आपको यहाँ पे देखने को मिलता है इस बॉक्स में। सॉलिड की ब्रांडिंग है दोस्तों, सॉलिड का ये सेटअप बॉक्स है। बाकी डिटेल दोस्तों मैंने शुरू में ही बता दिया है। डिजाइन इन ताइवान का ये है। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए हम फटाफट इस एलएनबी को हम निकाल देते हैं। जैसा कि मैंने शुरू में ही बताया कि ये एलएनबी को मैंने कहीं और से मंगाया है, मेरे पास अवेलेबल नहीं था। अगर आपको चाहिए तो आप, आपको भी दोस्तों मिल जाएगा। तो भाई ने तो बहुत अच्छी तरीके से ये पूरा सब भर के भेजा है। ये देखिए ये सब पिटारे में से निकल रहा है सब कुछ। और बाकी आ, ये जिस कोरियर से आया हुआ है, इंडियन पोस्ट से आया है ये, तो इंडियन पोस्ट से आने की वजह से इसकी ऐसी की तैसी हो चुकी है। बाकी यहाँ पे इस पन्नी में दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमें स्क्रू ये देखने को मिल जाते हैं। ये देख सकते हैं आप लोग, ये जो बो, आ, बोल्ट हैं, ये सारे नट्स आपको इस एलएनबी में लगाने के लिए। तो मैं पूरी डिटेल बताऊंगा। ये एलएनबी रही दोस्तों, इसका स्कॉलर रिंग और बाकी दोस्तों इसमें कुछ नहीं है, इसको साइड में रख देते हैं। अब दोस्तों ये जो देख रहे हैं ये स्कॉलर रिंग है। अब दोस्तों बहुत सारे सवाल आपके ये होंगे कि क्या मैं इसे दो फीट की छोटी छतरी पे लगा लूँगा? तो दोस्तों छोटी छतरी दो फीट पे हंड्रेड परसेंट आएगा। ये जो सैटेलाइट ऐसी है Bangabadhu, जिसका कवरेज, जिसका सिग्नल अगर आप पूर्वी भारत में हैं, यानी कि आप दिल्ली से लेके बिहार बंगाल तक हैं, तो वहाँ पे दोस्तों आपके दो फीट की छतरी पे बड़े आराम से एलएनबी लगाने पे आएगा। तो दोस्तों ये जो आ, जो ये फीडॉन है, ये स्कॉलर रिंग जो है ये इसकी, ये दोस्तों चार फीट की सी बैंड की, छः फीट की सी बैंड की, आठ फीट की सी बैंड की, पाँच फीट की सी बैंड की, यानी कि सी बैंड पे लगने वाली है। लेकिन दोस्तों जो फीडॉन के you band पे लगेगा वो अलग होगा, जिसको मैं छत पे आपको दिखाऊंगा। दोस्तों अब एलएनबी की बारी आती है। एलएनबी की पूरी डिटेल दोस्तों यहाँ पे आप बखूबी पढ़ सकते हैं। Wide range extension C band LNB model CB और इनपुट दोस्तों आप इसका देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने पूरी डिटेल बहुत ही क्लियर तरीके से मैंने यहाँ पे दिखा दी आप लोगों को। ये सारी चीज़ें आप लोग देख सकते हैं। ये एलएनबी बहुत ही बेस्ट एलएनबी होती है दोस्तों। ये सी बैंड, के you band सारी की सारी सैटेलाइटों के लिए दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया, सी बैंड के लिए बहुत ही बढ़िया होती है। सी बैंड मैंने के you band बोल दिया गलती से, क्या मतलब हमारे कहने का मतलब सी बैंड की एशिया सेट है। एशिया सेट में भी कुछ ऐसी फ्रिक्वेंसियाँ हैं जो कि दोस्तों इस एलएनबी को लगाने के बाद ही आपको सिग्नल मिलेगा। और हाई पावर की ये बारह के की एलएनबी है, आ, तो काफ़ी बेस्ट ये एलएनबी दोस्तों आपको देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों ये इसका फिल्टर बॉक्स है और ये दोस्तों आप अंदर देख सकते हैं, अंदर ज़्यादा कुछ नहीं है। फीडॉन लगाने के लिए आपको ऊपर ये इन साइडों में आपको जगह दिया गया है, तो आप इसके अंदर फीडॉन भी लगा सकते हैं। तो इसको दोस्तों हम यहाँ पे लगा देते हैं कुछ इस प्रकार से। अब दोस्तों एंटीने में लगाने के लिए कुछ इस प्रकार से एंटीने में लगती है। काफ़ी वजनी है दोस्तों, आधा किलो या एक किलो के आसपास में ये एलएनबी का वजन होगा। एक किलो, हाँ लगभग एक किलो के हिसाब से होगा, ज़्यादा इसके तौल के बारे में नहीं, आठ सौ ग्राम या एक किलो के हिसाब का ये होगा एलएनबी। अब बेस्ट एलएनबी है, इसमें के एलएनबी हमारे पास थी, लेकिन मैंने सोचा कि थोड़ा सा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी पे मैं आधारित जो भी एलएनबी है उसको मंगाएं। तो दोस्तों ये एलएनबी बहुत ही बेस्ट है। अब दोस्तों हम आपको अपनी डिश में इसको बराबर अच्छी तरीके से लगा के दोस्तों दिखाएंगे, अब पूरा मीटर में दिखाएंगे, चैनल भी दिखाने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों चलिए अब हम आप लोगों को छत पे लेके चलते हैं।
दोस्तों मैंने अपने डिश में इसे लगा दिया है और पुरानी एलएनबी आप लोगों ने देखा ही, शुरू में मैंने दिखाया था वीडियो क्लिप कि पुरानी जो एलएनबी होती है जो एशिया सेट के लिए होती है वो अलग होती है। और अभी जो मैंने इसका इसको अपने एंटीने पे लगाया है उसके बाद से जो इसका आगे वाला जो क्लैंप था आपने देखा था चपटा था, लेकिन ये जो हमारा जो क्लैंप है ये के you band के लिए होता है, जो कि हमारे पास सी बैंड की जो के you band वाली एलएनबी थी उसका है। और जो इसके साथ मिला था उसे आप सी बैंड की ही एल एन डिश पे लगा सकते हो, तो वो तो यूज़ नहीं होता, तो इसको मैंने लगाया है। और बाकी मुझे इस छतरी पे सिग्नल भी मिल गए हैं। स्क्रू एलएनबी का स्क्रू एंगल आप देख लो bangabadhu के लिए कैसे होगा, और बिल्कुल ऐसे ही आपको अपनी जो एलएनबी है रखनी है। और उसके बाद से फ्रिक्वेंसियाँ आपको आगे वीडियो में दिखाई दे, दे जाएंगी। अगर उन फ्रिक्वेंसियों पे नहीं आता है और आप इस एलएनबी को हमसे ख़रीदे हैं या ख़रीदने के बारे में सोच रहे हैं, ख़रीदिए, आपको पूरी डिट पूरी हेल्प होगी आपकी सेटिंग के लिए। लेकिन मैं आपको बता दूं, जो हमारी ये जो छतरी है ये तीन फीट की है और मैंने तीन फीट पे टैग किया है। जगह जगह की बात होती है, कहीं दो फीट पे भी हो जाता है तो कहीं तीन फीट पे भी नहीं होता है, कहीं चार फीट पे हो जाता है तो कहीं पाँच फीट पे होता है तो चार फीट पे नहीं होता है। तो बहुत सारी कहानियाँ हैं, सोच समझ के एलएनबी को ख़रीदिएगा। बाकी यहाँ पे हम आपको इसके पीछे से दिखा देते हैं डिस्क के, आप देख लीजिए डिस्क के पीछे से आपका डिस्क नीचे होगा, कितना आपका डिस्क ऊपर होगा।
कितना आपका
और ये आगे पीछे दिखाने से मतलब नहीं होता है, वो आपको ही सेट करना होता है अपनी डिस्क को अपने हिसाब से। अलग अलग एंगल होते हैं डिस्क फिटिंग के, उसी हिसाब से ऊपर नीचे भी डिस्क एंटीना होता है, अलग अलग साइज भी हर एक डिस्क के होते हैं। अब आपको जो टीवी चैनल दिखा रहा हूँ, छब्बीस टीवी चैनल हमें इस छतरी पे मिले हैं। और बाकी अगर मैं थोड़ी बड़ी छतरी लगाता तो मुझे ज़्यादा चैनल मिल सकते थे, पचास साठ के आसपास में। और अभी आप देख सकते हैं अट्ठाईस उनतीस चैनल मैंने फिर बाद में मैंने ये स्कैन किया है वीडियो बनाने के बाद, तो मुझे उनतीस तीस के आसपास में, बत्तीस के आसपास में टीवी चैनल मिले। खैर थोड़ा सा मैंने ट्यूनिंग किया था, लेकिन दोस्तों जो चैनल मिले हैं आप लोग को भी दिखाना ज़रूरी है, आप लोग देख लो। जो फ्रीक्वेंसी आपको ऊपर दिखाई दे रही है छियालीस हज़ार छियालीस सौ और वही है। और ये देखिए bangabadhu का ये जो चैनल है, बैंक सांग साण बंगला कुछ करके है। और एशियन टीवी आपको मिल जाता है। एचडी चैनल अच्छे हैं, आपको यहाँ पे एचडी चैनल्स देखने को मिल जाते हैं। वहीं पे दोस्तों आप देख सकते हैं सा TV, B TV, B TV national, B TV world और भी बहुत सारे टीवी चैनल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। और वेरी इजी तरीके से आप इन सभी टीवी चैनलों को देख सकते हैं। अगर आप पूर्वी भारत में हैं तो दो फीट की छतरी पे हो जाएगा, बंगाल में ही है तो आपका दो फीट पे हो जाएगा सी बैंड लगाने से। आ, हो सकता है चैनल कुछ कम आए लेकिन आएंगे। अगर आप इधर बढ़ेंगे, पश्चिमी भारत साइड में बढ़ते रहेंगे तो आपके पास डिश की साइज़ भी धीरे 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 बढ़ती रहेगी। ये स्पोर्ट का चैनल है टी स्पोर्ट्स, और ये टी स्पोर्ट्स अगर ये बंगला नहीं है, अगर ये यूँ समझो कि ये हमें लग रहा है ये था वो A B S free dish पे पहले था, सी बैंड पे भी था और उसके बाद से के you band पे भी था। बी टी वी नेशनल है, डी बी सी है और बंगला, बहुत सारे चैनल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। और एलएनबी की ख़ास बात ये है कि एलएनबी की जो बिल्ड क्वालिटी है वेरी बेस्ट है और सॉलिड के बारे में मत पूछो, वाइड रेंज आ, इसका जो सी बैंड LNB F है बहुत ही बढ़िया है। और जो इसका सिग्नल आपको मैं बता दूं, ज़बरदस्त सिग्नल है वन, मतलब इसका सिग्नल के बारे में मत पूछो आप, बस जो इसकी बात है मस्त है। और इसको तो मैं आप लोगों को एशिया सेट 105 पे, 83 डिग्री ईस्ट पे, 60 आ, उस पे 60 आ, 49 पे, ठीक है, और सारे सेट सेटेलाइटों पे लगा के मैं दिखाऊंगा, 38 पे दिखाऊंगा। तो आप लोग वेट करें हमारी वीडियो का, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि दोस्तों हमारा ही ऐसा चैनल है जहां पे हम प्रोडक्ट ख़रीद के लाते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं कि आप लोगों को सही जानकारी मिले। मैं मिलता हूं दोस्तों किसी और नए वीडियो।